हेलो फ्रेंड्स आज हम लोग जानेंगे कि अगर किसी का दांत हिल रहा है तो क्या उनको रोका जा सकता है क्या हिलते ये दांतों को रोकना पॉसिबल है तो मैं हूँ डॉक्टर पुन्नम शर्मा और आप देख रहे हो मेरा चैनल स्माइल ओपनली चलिए जानते है कि हिलते य दांतों को रोका जा सकता है या नहीं दांतों का जो हिलना होता है इसको डेंटल टर्मिनोलोजी में मोबिलीटी बोला जाता है यानि कि टूथ का मोबाइल होना या तूथ में मोबिलीटी होना इस मोबिलीटी को फाइफ वागों में डिवाइड किया जाता है ग्रेड जीर and great half mobility काफी लोगों में होती है क्योंकि teeth अपनी जगह हमेसा move करते रहते हैं तो यह natural होती है इसको हम लोग दान्थ के हिलने में सामिल नहीं करते हैं अब आते है great one mobility Great one mobility का मतलब होता है कि tooth अपनी जगह से थोड़ा-थोड़ा हिल रहा है थोड़ा बन 1mm से ज्यादा वह हुल रहा है अगर किसी को grade 1 mobility, यानि कि उनका जो दान्त है वो थोड़ा बहुत हिल रहा है और चीम्हों क्किल से रोख सकते हैं। उसकी प्रीच्मैक्ट्र ट्रीटमेंट कर सकते। curry cow की वजे से दान्त हिल रहा हैक, यानि कि उनका गुंस हो गया या को हम प्रीट्र ट्रीरिट मेंट करकेर को रोक सकते हैं और अगर नौर्मली और तो हम उसको ईन पायका सरज्री दो सकते हुए बोलेटी अगर किसी को ग्रेटू मॉबिलिटी है यानि थोड़े से ज्यादा दांथ हिल रहा है तो उसको हम हिलने से तो नहीं रोक सकते लेकिन उसको और ज्यादा हिलने से और बाहर निकलने से रोक सकते हैं उसके एच्छे से ट्रीट और अच्छे से मैंटेन करके स्केलिंग करके सकते हैं और थोड़ी मोबलीटी भी कम हो सकती है ग्रेप टू मोबलीटी में स्प्लिंट का यूज करके भी दान्त को लिए से या फिर बाहर निकलने से रोग सकते हैं अब आते हैं ग्रेप अगर किसी को ग्रेप ज्यादा हिल रहा है तो उसको रोकना possible नहीं होता है वो समय के साथ या कुछ hard खाने के विज़े से विज़े ही निकल जाएगा थोड़े दिनों में जैसे जैसे time बढ़ता जाएगा वो खुद बाखुद निकल सकता है लेकिन अगर किसी कारण से खुद नहीं निकल पा रहा है तो आप डेंटिस्ट के पास जाके उसको निकल वा सकते हो अगर वो आपको परिशान कर रहा है तो और अगर कोई परिशानी नहीं है तो वो अपने आप ही निकल जाएगा तो आज के इस वीडियो की तुर हमने ही जाना है कि क्या हिलते दान्त को रोक सकते हैं अगर ग्रेट 3 मोबिलिटी है तो उसको रोकना मुश्किल होता है और ग्रेट 2 और ग्रेट 1 मोबिलिटी में हम उसको रोक सकते हैं तो अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा अगर आप लोगों को दान्तों से रिलेटेड कोई भी क्योरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हूं थैंक यू